Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको स्लीव्स की जो चौड़ाई होती है वो कैसे निकालें, क्या हो जाता है, बहुत सारे लोगों का ये प्रॉब्लम होता है। जो नए सिलने वाले हैं उनके लिए बोल रही हूँ। जैसे यहाँ पे हमारी जो स्लीव्स की चौड़ाई होती है वो निकालना नहीं आता, तो बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको स्लीव्स की चौड़ाई कैसे निकालनी है ये मैं आज आपको बताऊंगी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत सारे लोग जो है चैनल को देखने के बाद या वीडियो देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, बेल आइकन पर क्लिक नहीं करते। इससे क्या हो जाता है, जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती जाएगी। तो इसीलिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन क्लिक करना है। चलिए देखते हैं यहाँ पे हमारे स्लीव्स की चौड़ाई कैसे निकालनी है। तो जब भी हम स्लीव्स की चौड़ाई निकालते हैं, यहाँ पे हमें स्लीव्स की चौड़ाई जो है वो निकालनी है। तो इसे कैसे निकालनी है, जैसे हमारा आर्मोल तो हम निकाल लेते हैं, आर्मोल के हिसाब से जैसे हम स्लीव्स जो है वो लेते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना पड़ता है, जब हमारा स्लीव्स का आर्मोल जो है वो हर एक का तरीका अलग-अलग होता है नापने का, जैसे आर्मोल का नापने का तरीका अलग-अलग होता है। लेकिन यहाँ पे मैंने जैसे मेरे चैनल में मैंने आपको बताया है कि आर्मोल जो है वो कैसे निकालते हैं, तो उसका भी वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है। आप चैनल में जाके आर्मोल कैसे निकालना है इसका वीडियो आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा ब्लाउज़ का आर्मोल कैसे निकालते हैं। लेकिन जब हम आर्मोल लेते हैं, आर्मोल लेने के बाद यहाँ पे जैसे चेस्ट का वन फोर्थ, ये देखिए यहाँ पे हमारे चेस्ट का वन फोर्थ कितना है, दस इंच आता है। ब्लाउज़ को हल्का सा खींच के लेना है, पौने दस इंच आता है। पौने दस इंच आता है तो इसमें हमारा डेढ़ इंच प्लस हो जाएगा। डेढ़ इंच प्लस हो जाएगा तो यहाँ पे आपको जो डेढ़ इंच प्लस हो जाएगा तो यहाँ से यहाँ तक आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखना है। तो जो यहाँ तक हमारा डेढ़ इंच आता है वहाँ तक आपको ये जो चौड़ाई है, आर्मोल जो है वो आपको क्रॉस में नापना है। इससे क्या हो जाता है, क्रॉस में नापने के बाद जब हम कटिंग करते हैं, पेपर के ऊपर कटिंग करते हैं या ब्लाउज़ के ऊपर कटिंग करते हैं, तो यहाँ पे हमारा आर्मोल जो आता है इसमें एक्स्ट्रा डेढ़ इंच आता है। ये पूरा आर्मोल आपको नापना है। जैसे यहाँ पे आपको क्रॉस में लेना है, क्रॉस में लेने के बाद ही आपका जो आर्म स्लीव्स की चौड़ाई जो है वो निकल जाती है। इससे क्या हो जाता है, यहाँ से यहाँ तक जो आर्मोल आप परफेक्ट निकालोगे और जब आप स्लीव्स को ज्वाइन करेंगे, जो नए सिलने वाले होते हैं उनसे क्या प्रॉब्लम हो जाता है, हो जाता है, जैसे कभी-कभी कहते हैं स्लीव्स कम हो गई या ज़्यादा हो गई। ऐसा नहीं करना है। जब हम स्लीव्स का जो शेप होता है, जब हम तीन इंच का शेप देते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो सेंटर पे ये देखिए स्लीव्स का सेंटर निकालना है और शोल्डर का तो सेंटर हमारा निकल जाता है। स्लीव्स का और शोल्डर का जब हमारा सेंटर निकल जाता है तो सेंटर से आपको क्या करना है, फ्रंट साइड की गोलाई आपको फ्रंट साइड में ज्वाइन करनी है और बैक साइड की गोलाई आपको बैक साइड में ज्वाइन करनी है। इससे क्या हो जाता है, जैसे ये भी ब्लाउज़ जो है वो भी खींचना नहीं है और स्लीव्स को भी खींचना नहीं है, सेम तरीके से आपको दोनों एक साथ पकड़ना है और हल्के हाथ से आपको सिलाई लगानी है। इससे स्लीव्स का स्लीव्स का क्या हो जाता है, फ्रंट की गोलाई फ्रंट में जॉइंट हो जाती है और बैक की गोलाई बैक में जॉइंट हो जाती है और स्लीव्स का सेंटर और शोल्डर जो है वो भी सेम आ जाता है। इससे हमारी स्लीव्स भी अच्छी बैठ जाती है, कम ज़्यादा भी नहीं होती और जो नए सिलने वाले हैं उनको भी एकदम easy जाती है वो स्लीव्स बनाने में। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको स्लीव्स की चौड़ाई कैसे निकालनी है, यहाँ से यहाँ तक आपको डेढ़ इंच आपको जो एक्स्ट्रा मार्जिन रहता है उसको पकड़ के आपको क्रॉस में, जैसे ये ब्लाउज़ के ऊपर नहीं करना है आपको, जब आर्मोल निकालते हैं आर्मोल के ऊपर या पेपर कटिंग करते हैं या आप कपड़े के ऊपर कटिंग करते हैं, उसके ऊपर आपको आर्मोल जो है वो तिरछा नापना है, उसमें आपको आधा इंच प्लस करना है, वो निकलती है हमारी स्लीव्स की चौड़ाई। अब देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको समझाया है, इसमें जो भी समझ में नहीं आया होगा आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के फिर से आपको सिखाऊंगी। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.